Hey guys, welcome back. This is Deepak. Welcome to the lesson number 47 of Facebook ads. पिछले लेक्चर में हमने बात कर लिया कन्वर्जन विंडो के बारे में in detail, okay, and I hope वो सारी चीज़ें आपको बेटर तरीके से समझ में आ चुकी होगी। इस वीडियो में हम ऐड बना करके देखेंगे। हमारे पास जितने भी तरह के एड्स टाइप्स हैं, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ, यहाँ पे सिंपल मैं करता हूँ क्रिएट पे क्लिक, ओके, देन यहाँ पे हमारे पास ये सारे के सारे एड्स टाइप्स आ गए, राइट। अब हम इन सब के बेस पे ऐड बना करके देखेंगे एक एक करके, राइट। तो आज हम स्टार्ट करेंगे फ्रॉम Brand Awareness, राइट। आज हम ऐड बनाएंगे Brand Awareness पे, ओके। एंड Brand Awareness की अगर हम बात करें तो इसके बारे में एंड जितने भी एड्स टाइप्स हैं हमने इन डिटेल बात कर लिया है कि अगर आप रीच सेलेक्ट करते हो तो इसके थ्रू Facebook को आप क्या बोल रहे हो, इसके थ्रू आप क्या रिजल्ट लाओगे, राइट। अगर आप रखते हो वीडियो व्यूज़, ये आप कहाँ पे यूज़ करोगे। अगर आपको ट्रैफिक रखनी है तो इससे आपके पास क्या रिजल्ट्स आएंगे। अगर आप कन्वर्जेंस रखोगे तो इससे आपको क्या रिजल्ट्स आएंगे, राइट। इन सारी चीज़ों के बारे में हमने बात कर लिया है ऑलरेडी, ओके। अगर हम बात करें Brand Awareness की तो इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं। अगर मैं कोई ऐड रन करता हूं या फिर आप कोई ऐड रन करते हो तो आपका मकसद इसके थ्रू ये होता है कि आपकी जो ऐड है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आपकी ऐड सिर्फ दिख जाए, राइट। हमने आपको बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एक चीज़ मैंने बताया हुआ था इन प्रीवियस लेक्चर। ये जितने सारे एड्स टाइप्स हैं, ओके, जितने सारे यहाँ पे एड्स टाइप्स आपको दिख रहे हैं, Facebook ने इसको कैटेगराइज किया है बेस्ड ऑन ऑडियंसेस। अब Facebook पे सिर्फ ऐसे ही लोग नहीं होते हैं जो सिर्फ वीडियोस देखते हैं, Facebook पे ऐसे भी लोग होते हैं जो वेबसाइट पे जाते हैं, Facebook पे ऐसे भी लोग होते हैं जो प्रोडक्ट परचेज करते हैं, राइट। एंड Facebook पे ऐसे भी लोग होते हैं जो आपके प्रोडक्ट को सिर्फ और सिर्फ देखेंगे एंड कोई एक्शन नहीं लेंगे, राइट। तो अगर आप सेलेक्ट करते हो Brand Awareness एंड अगर आप ये एक्सपेक्ट करते हो कि आप इसके थ्रू प्रोडक्ट सेल कर दोगे तो इसके जो चांस हैं बहुत ही कम है, राइट। क्योंकि अभी आप ऐसे ऑडियंस को सेलेक्ट कर रहे हो Brand Awareness के थ्रू, ऐसे लोगों तक आप पहुंचोगे जो सिर्फ आपके ऐड को देखेंगे, राइट। तो हम Brand Awareness पे ऐड बना करके देखते हैं एंड अगर इसके बारे में हम बात करें तो ये जो Brand Awareness ऐड है ये ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होती, Brand Awareness ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होती। एंड इसका जो रीज़न है बहुत ही सिंपल है।
Facebook का गोल क्या होता है? सिर्फ आपके ऐड को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना, राइट। तो आप इसका यूज़ रीमार्केटिंग में भी कर सकते हो, राइट। आप इसका यूज़ कर सकते हो इन रीमार्केटिंग। एंड अब हम स्टार्ट करते हैं Brand Awareness के अकॉर्डिंग ऐड बनाना। ओके, तो मैं सिंपल यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ Brand Awareness, राइट, एंड यहाँ पे मैं करता हूँ कंटिन्यू। सी, अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ कैंपेन नेम। अभी मैं डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री को ध्यान में रखते हुए ऐड बना रहा हूँ, राइट। तो मैं इसे हटाता हूँ एंड कैंपेन नेम मैं लिखता हूँ, राइट। आप किसी भी तरह से आप अपना पैटर्न सेलेक्ट कर सकते हो कैंपेन नेम लिखने का, राइट। मैं लिखता हूँ सितंबर 4 Brand Awareness, राइट। तो मैंने कैंपेन नेम लिख लिया, ओके। एंड यहाँ पे स्पेशल एड कैटेगरीज यहाँ पे दिख रही है, राइट। इसके बारे में हम इन डिटेल आगे के लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ओके। यहाँ पे सपोज मैं क्लिक करता हूँ कैंपेन ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे इसे मैंने ऑलरेडी सेलेक्ट कर लिया है, एवी टेस्टिंग मैं नहीं कर रहा, right. And campaign budget optimization के बारे में भी हमने इन डिटेल बात कर लिया है, राइट। तो इसे अभी हम यूज़ नहीं करेंगे, मैं सिंपल यहाँ पे करता हूँ नेक्स्ट, ओके। तो यहाँ पे अब मैं लिखता हूँ एड सेट का नेम, राइट। सपोज करो मैं ऐड दिखाना चाह रहा हूँ ऐसे लोगों को जिनका इंटरेस्ट है डिजिटल मार्केटिंग में, राइट। एंड मेरा प्रोडक्ट क्या है, सपोज करो मैं गूगल एड्स को सेल कर रहा हूँ एंड सपोज करो मैं ऐसे लोगों को ऐड दिखाना चाहता हूँ जिसकी एज है 18 टू 25 एंड जो लोग डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्ट रखते हैं, राइट। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ digital marketing 18 to 25, right. Dynamic creative, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, राइट। एंड यहाँ पे daily budget and life time budget ये क्या होता है इसके बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है। एंड डेली बजट सपोज करो मैं यहाँ पे रखता हूँ one fifty rupees, right. And start date, end date आप सेलेक्ट कर सकते हो। ओके, सो मोर ऑप्शंस पे मैं क्लिक करता हूँ। ओके, देन एड शेड्यूलिंग मैं नहीं कर रहा एंड यहाँ पे सेव्ड ऑडियंस मैं यूज़ नहीं कर रहा, कस्टम ऑडियंस यूज़ नहीं कर रहा क्योंकि मैं रीमार्केटिंग नहीं कर रहा। ओके, लोकेशन मैं सेलेक्ट करता हूँ। सपोज करो मैं ऐड दिखाना चाहता हूँ इन दिल्ली, राइट। ओके, तो मैं यहाँ से दिल्ली सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लिया दिल्ली, राइट। एंड यहाँ पे इसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसे करता हूँ एडिट, एज को 18 टू 25। ओके, जेंडर इसे मैं चेंज नहीं करता हूँ, ऑल इसे रहने देता हूँ मैं। एंड डिटेल टारगेटिंग अगर मैं यहाँ पे करता हूँ एडिट, राइट, एंड अगर मैं यहाँ पे करता हूँ browse, then audience based on interest, audience based on demographics and audience based on behaviours. हमने इन तीनों ऑडियंस के बारे में इन डिटेल बात कर लिया है इन प्रीवियस लेक्चर, राइट। तो मैं यहाँ पे सिर्फ टारगेट करता हूँ डिजिटल मार्केटिंग में जिनका भी इंटरेस्ट है, डिजिटल मार्केटिंग आ गया। मैं इसे कर लेता हूँ सेलेक्ट। ओके, एंड अगर प्लेसमेंट्स की हम बात करें, प्लेसमेंट्स क्या होता है इसके बारे में भी हमने बात कर लिया है कि आप कहाँ ऐड दिखाना चाहते हो। ओके, मैनुअल प्लेसमेंट्स, अगर आप Facebook पे एड्स दिखाना चाहते हो, इंस्टाग्राम पे एड्स दिखाना चाहते हो, मैसेंजर पे एड्स दिखाना चाहते हो, तो ये सब आप रहने दे सकते हो। एंड ऑडियंस नेटवर्क क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया हुआ था। ओके, एंड आप उन सारे वीडियोस को अगेन आप देख सकते हो, राइट। तो मैं इसे रहने देता हूँ automatic placements. Okay, and cost control इसे मैं कुछ नहीं कर रहा, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ शो मोर ऑप्शंस पे, right. Then when are you charge, इसे भी मैं अभी कुछ नहीं कर रहा। एंड डिलीवरी टाइप ये ऑलरेडी स्टैंडर्ड है। ओके, एंड सिंपल मैं करता हूँ नेक्स्ट।
अब ऐड नेम आपको लिखने हैं, राइट। तो मैं अभी यूज़ करूँगा इमेज, राइट। तो मैं इसे लिखता हूँ इमेज वन, ओके। एंड आप वीडियो भी यूज़ कर सकते हो। अब मैं यहाँ पे पेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, सही वाला, okay, the new gadgets, right. And यहाँ पे आप कनेक्ट अकाउंट, यहाँ पे जैसे आप क्लिक करोगे आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को भी आप कनेक्ट कर सकते हो, राइट। एंड देन आप ऐड रन कर सकते हो, ओके। तो यहाँ पे आप ऐड क्रिएटिव में सिंगल इमेज और वीडियो यूज़ कर सकते हो या फिर कराउजल भी यूज़ कर सकते हो, right. Ad and instant experience, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे, ओके। एंड यहाँ पे मैं इमेज ऐड करता हूँ, राइट। यहाँ पे अकाउंट इमेज, यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ स्टॉक फुटेज यहाँ से मैं यूज़ कर लेता हूँ, राइट। एंड यहाँ पे मैं लिखता हूँ डिजिटल मार्केटिंग, सी आ गया। अब आप यहाँ से कोई भी इमेज सेलेक्ट कर सकते हो, राइट। किसी भी इमेज को आप यूज़ कर सकते हो, ओके। तो सपोज करो मैं इसे कर लेता हूँ यूज़, राइट, एंड सिंपल मैं करता हूँ कंटिन्यू। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आपकी ऐड कैसी दिखेगी वो आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट। हो गया। देन आप यहाँ पे प्राइमरी टेक्स्ट लिख सकते हो, राइट। यहाँ पे आप प्राइमरी टेक्स्ट लिख सकते हो, इसे मैं हटाता हूँ, ओके। देन यहाँ पे मैं लिखता हूँ if you looking for Google Ads secrets, then this is the best opportunity for you. And then मैं यहाँ पे लिखता हूँ grab it right now. Okay, मैंने प्राइमरी टेक्स्ट यहाँ पे लिख दिया। ओके, एंड यहाँ पे आप देख सकते हो ये प्राइमरी टेक्स्ट आपको यहाँ पे दिख रहा है, राइट। देन आप हेडलाइन यहाँ पे लिख सकते हो। हेडलाइन सपोज करो मैं लिखता हूँ become Google Ads Pro, right. इस तरह से आप लिख सकते हो। अब मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखता हूँ, ओके, एंड इसे मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, become a Google Ads Pro at just 499, right. Then यहाँ पे मैं लिखता हूँ description, more than 3000 people have already enrolled in this 50 days Google Ads Secrets, right. इस तरह से आप डिस्क्रिप्शन लिख सकते हो। ओके, देन आप यहाँ पे वेबसाइट की यूआरएल सिंपल यहाँ पे डाल दोगे, तो मैं यहाँ पे वेबसाइट की यूआरएल डाल देता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ यूआरएल, राइट।
हो गया। अगेन यहाँ पे आप प्रीव्यू देख सकते हो। Okay, then call to action button आप ऐड कर सकते हो यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे देता हूँ लर्न मोर, राइट, सी आ गया। देन सिंपल यहाँ से आप कर दोगे पब्लिश। ओके, यूआरएल पैरामीटर्स, इसके बारे में हम आगे के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, राइट। अब जैसे ही मैं इसे करता हूँ पब्लिश, सी यहाँ पे मैंने बिजनेस इंफॉर्मेशन वगैरह नहीं डाला है, राइट, ये ऑप्शनल है। यहाँ पे सपोज करो मैं लिखता हूँ डिजिटल मार्केटिंग, राइट, देन यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एड्रेस। ओके, यहाँ पे सिंपल मैं करता हूँ सेव। ओके, तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, सी यहाँ पे कोई एरर आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे आप सिंपल कर दोगे सेव, राइट। एंड सेव हो जाने के बाद यहाँ पे अगर आपने मनी ऐड नहीं किया है, अगर आपने कार्ड ऐड नहीं किया है, राइट, तो सबसे पहले आप कार्ड ऐड करोगे, देन आप कर दोगे पब्लिश, राइट। पब्लिश करने के बाद आपको सिंपल इस तरह की कुछ स्ट्रक्चर नज़र आएगी, राइट। मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ अपने दूसरे ऐड अकाउंट को, आ गया। इस तरह से आपकी ऐड दिखने लगेगी, राइट। एंड अगर आप ऐड को स्टार्ट करना चाहते हो तो सिंपल आप इसे कर दोगे ऑन, ओके। एंड अगर आप अपने ऐड को ऑफ रखना चाहते हो तो सिंपल आप इसे कर दोगे ऑफ। तो हमने Brand Awareness ऐड बना करके देख लिया, राइट। एंड आई होप ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ चुकी होगी। If you like this video then please subscribe the channel. Thank you so very much.